अगर आपके माइंड में पहले से ही नेगेटिव भरा हुआ हो किसी पर्टिकुलर चीज को लेकर, तो आप जब उस चीज को देखोगे तो आपको बस उसमें नेगेटिविटी ही नजर आएगी। लेकिन अगर आपका माइंडसेट ये है कि भाई हमें पहले उस चीज को देखना है, उसके बाद डिसाइड करना है कि उसमें नेगेटिव क्या था और पॉजिटिव क्या था, तो उसके बाद आप सही रिजल्ट पर पहुंचते हो। खैर बात करेंगे हम लोग Sadak 2 Movie की, जिसकी ओवरऑल लेंथ करीब दो घंटे चौदह मिनट की। मूवी की कहानी वैसे तो आलिया भट्ट से शुरू होती है, लेकिन हम लोग स्टार्ट करेंगे संजू बाबा से। तो आप अगर आपने सड़क मूवी देखी तो एग्जैक्ट उसके बाद की कहानी है। रवि अब बूढ़ा हो चुका और उनकी वाइफ की तीन महीने पहले एक कार एक्सीडेंट की वजह से डेथ हो गई है। तो इसी वजह से रवि को भी अब जिंदगी में कोई भी इंटरेस्ट बचा नहीं है और वो सुसाइड अटेम्प्ट कर रहे हैं। लेकिन वो कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब रवि की लाइफ में आती है आर्या यानी कि आलिया भट्ट, और उसके बाद क्या कुछ होता है ये सब कुछ जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी ये मूवी। अब बात करेंगे इस मूवी की कॉन्सेप्ट की, जो कि अच्छा खासा इंप्रेसिव कॉन्सेप्ट लग रहा था, लेकिन यहाँ पर अननेसेसरी की ऐसी बहुत सारी चीजें इस मूवी में डाली गई है जिस वजह से ये कॉन्सेप्ट जहां तक पहुंचना चाहिए था वो पहुंच नहीं पाया। मुझे ये चीज समझ में नहीं आ रही थी कि ये नाइंटीज़ के ऑडियंस को देखकर इस मूवी को बनाया गया या आज के ऑडियंस को देखकर बनाया गया। कि इस मूवी का जो हाफ पोर्शन है वो आपको ऐसा लगता है कि आज की जो यूथ जनरेशन है उनको नजर में रख के बनाया गया, और बाकी के जो हाफ सेक्शन है वो एकदम टिपिकल नाइंटीज़ वाला है। और अगर ये मूवी वाकई में नाइंटीज़ में रिलीज होती तो यार हिट हो सकती थी, लेकिन आज की तारीख में जो ऑडियंस है वो बहुत ज्यादा चालाक हो गई है। अब बात करें इस मूवी में कैरेक्टर्स की, तो यहाँ पर एक ही कैरेक्टर है जिससे आप इमोशनली कनेक्ट हो जाते हो, वो है रवि। क्योंकि अगर आपने सड़क मूवी देखी तो आपको पता है कि रवि की लाइफ में क्या कुछ हुआ था और रवि कैसा इंसान है, कैसे वो दूसरे के दर्द को महसूस कर पाता। तो इस वजह से आपको कहीं ना कहीं रवि के लिए फीलिंग होती है आपके दिल में, और इसी वजह से आप इस पूरी मूवी से कनेक्ट भी होते हो because of Ravi. उसके अलावा यहाँ पर आर्या यानी कि आलिया भट्ट का जो कैरेक्टर है उसको इतनी अच्छी तरह से डेवलप ही नहीं किया है, यानी कि आप वो एक फील ही नहीं कर पाते कि भाई इसकी मॉम की डेथ हो गई है या इसके साथ जो भी इंसिडेंट हुआ है, तो आप एक इमोशनल कनेक्शन होता है ना, वो कहीं ना कहीं आप आर्या से बना नहीं पाते हो। और आदित्य रॉय कपूर के कैरेक्टर की बात करें तो भाई मैं मैं कुछ बोलना ही नहीं चाहता उस कैरेक्टर के बारे में। उसको ना ही डेवलप किया ना ही उसका इस मूवी में मेन लीड है। मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर मेन लीड है संजय दत्त का। उसके अलावा इस मूवी के अगर सिनेमाटोग्राफी की बात करेंगे तो यार ठीक ठाक है, मतलब सिंपल है, कुछ ज्यादा वो लोग ने यूनिक करने की कोशिश नहीं की है। और अगर इस मूवी की बी जी एम की बात करें तो बी जी एम भी अच्छा लगा मुझे, लेकिन इस मूवी में जो सॉन्ग्स डाले गए अननेसेसरी के सॉन्ग्स डाले गए, कुछ सॉन्ग्स सिचुएशन के हिसाब से अच्छे लगते हैं, लेकिन कुछ सॉन्ग्स को ऐसा लगता है किसी वो सोचेंगे भाई यहाँ पर ऑडियंस बोर हो सकती है तो यहाँ पर एक सॉन्ग डाल दो, तो वो चीज थोड़ी सी मुझे अटपटी लग रही थी। और मुझे ऐसा लगता है कि विशेष फिल्म के बैनर में जो भी मूवीज बनती है, भले वो मूवीज अच्छी ना हो, लेकिन जो उनके सॉन्ग्स होते हैं वो अच्छे होते हैं। यहाँ पर ये जो सॉन्ग्स है ये सॉन्ग्स अच्छे हैं, लेकिन इसमें नयापन कुछ नहीं है। आजकल अगर एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो ये मूवी में नो डाउट दो एक्टर का मैं नाम लेना चाहूंगा, वो है संजय दत्त और दूसरे जीशु सेनगुप्ता। इन दोनों ने अपनी जगह बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस किया है और संजय दत्त तो ये मूवी पूरी उन्हीं के कांधों पर है और उन्होंने जो इमोशनल साइड इस मूवी में बताया है ना वो बहुत अच्छा लगा। हालांकि जो एंग्री साइड था उनका वो भी काफी इंप्रेसिव था, लेकिन वो हमें नाइंटीज़ की याद दिला रहा था। आलिया भट्ट के परफॉर्मेंस के लिए मैं एक ही चीज बोलूंगा कि वो एक अच्छी एक्ट्रेस है, लेकिन इस मूवी में उन्होंने ओवर एक्टिंग की है।
सच में ओवर एक्टिंग की है। हालांकि उनमें पोटेंशियल है, वो कर सकती है, लेकिन पता नहीं यार, वो बोलते हैं किस्मत खराब है तो ऊँट पे बैठे आदमी को भी कुत्ता काट लेता, वैसा ही आलिया भट्ट का हिसाब है। कुछ मूवीज में वो अच्छा परफॉर्मेंस करती है और कुछ मूवी में वो ऐसा परफॉर्मेंस करती है कि मतलब उसको स्टार बोलने पे भी शर्म आए लोगों को। खैर उसके अलावा आदित्य रॉय कपूर, इनकी जो फीमेल फैन फॉलोइंग है वो ज्यादा है। अब वो जो लड़कियां होती है वो तो मेरे हिसाब से डम होती है होती तो उनको तो कुछ भी समझ में नहीं आता, तो वो किसी को भी स्टार बना लेती है, किसी को भी वो वेस्ट ऑफ टैलेंट बोलती है। तो लड़कियों की बातों पे तो मुझे कुछ भी वो नहीं है। तो इस मूवी में जो आदित्य रॉय ने परफॉर्मेंस दिया है ना, अगर उस हिसाब से आपको लगता है कि ये स्टार है तो फिर मुबारक हो आप लोगों को, और आप जैसे लोगों की वजह से ही आज नेपोटिज्म इतना ज्यादा ऊपर चढ़ चुका है। और अगर जीशु सेनगुप्ता की बात करें तो यार वाकई में एक ऐसे एक्टर है जिनको आगे और भी ज्यादा काम मिलना चाहिए, उनका परफॉर्मेंस अच्छा है। मकरंद देशपांडे को यहाँ पर अच्छी तरह से वेस्ट किया है, उनसे एक, एक अच्छा काम निकाला जा सकता है। हालांकि मकरंद देशपांडे सर ने यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस देने की कोशिश की है, लेकिन जो वीक डायरेक्शन है वो उनके कैरेक्टर पे साफ समझ में आता है। अलावा गुलशन ग्रोवर, जो कि महेश भट्ट की मुझे लगता है कि एक फेवरेट एक्टर्स में से एक है, जो इस मूवी में उनको पूरी तरह से वेस्ट किया है। ये क्या होता है, दिलीप हथकटा वो जो कैरेक्टर है उस कैरेक्टर को इतनी अच्छी तरह से डेवलप ही नहीं किया, ना ही उस कैरेक्टर को आपने कुछ दिया है, मतलब एकदम क्यों यूज किया मुझे तो समझ में नहीं आया। उसकी जगह पे आप किसी और को भी ले सकते थे, कोई फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन हाँ, ऑडियंस को दिखाने के लिए अगर आपने लिया है कि उनके वजह से भी लोग देखे, क्योंकि एक टाइम पे वो बहुत ही फेमस विलन का रोल प्ले करते थे और आज भी वो कर सकते हैं, लेकिन इस मूवी में उनको वेस्ट किया है। उसके अलावा इस मूवी जो लेंथ है दो घंटे चौदह मिनट, जबकि ये मूवी मेरे हिसाब से एक घंटे पैंतालीस मिनट की होती ना तो वो लोगों को ज्यादा अच्छा लगता, क्योंकि यहाँ पर ये मूवी एक मोमेंट ऐसा आया था जब मुझे ऐसा लग रहा था कि ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन जब मैंने क्लिक किया स्क्रीन पर देखा तो यार अभी यार ये मूवी इतनी बाकी है, तो वहां पर थोड़ा मैं डिसअपॉइंट हो गया था। मेरे हिसाब से ये मूवी अगर आपको देखनी तो आप सिर्फ संजय दत्त के परफॉर्मेंस और जीशु सेनगुप्ता के परफॉर्मेंस की वजह से ही देखना, अदरवाइज इस मूवी में आपको भी ऐसी चीज देखने को नहीं मिलेगी जो यूनिक हो या मास्टरपीस हो। मेरे हिसाब से अगर आपको देखना तो देखो, नहीं देखना तो मत देखो। मैं इस मूवी को रेटिंग दूंगा टू स्टार, एक स्टार संजू बाबा के लिए, दूसरा स्टार जीशु सेनगुप्ता के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then दुआ में याद रखना।